Hi guys this is YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल। जी हाँ यहीं पे मिलेगी आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल। और आज जिस स्टॉक के बारे में मैं चर्चा करने वाला हूँ, उस स्टॉक के बारे में शायद आपने सुना होगा और शायद ही आप जानते होंगे, क्योंकि इस स्टॉक को बेसिकली कवर ही नहीं किया गया है। और ये स्टॉक देखिए धीमे धीमे करके अपना 52 वीक हाई के आसपास में फिर से पहुँचने वाला है। इस स्टॉक में एक बहुत बड़ी तेज़ी आती है। देखिए इस स्टॉक को छब्बीस सौ रुपये तक ले जाता है। फिर मार्केट की गिरावट की वजह से मार्केट में जो गिरावट आती है, इस गिरावट में मार्केट में अच्छा खासा करेक्शन आता है और दबा के माल खरीद लिया जाता है एफ़ I S के तरफ से। और ये स्टॉक देखिए अपने 52 वीक हाई को फिर से क्रॉस कर रहा है। देखिए इसके प्राइस को देख के ना भागिएगा, प्राइस देख के अगर आप भाग रहे हैं स्टॉक मार्केट से, स्टॉक को अगर प्राइस पे आप सिलेक्ट करते हैं तो ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी, ऐसा मेरा मानना है। आपका मानना हो सकता है डिफरेंट कि आप पाँच रुपये के स्टॉक को ज़्यादा वैल्यू देते हैं, चालीस रुपये पचास रुपये के स्टॉक को ज़्यादा वैल्यू देते हैं, बट आप अगर दो हज़ार ढाई हज़ार के रुपये के स्टॉक्स पे डरते हैं तो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी ये स्टॉक मार्केट में स्टॉक्स स्टॉक को सिलेक्शन करने के लिए। देखिए इनकी प्राइस ऐसे ही पच्चीस सौ पे नहीं पहुंच गई है। इनका काम है, इनका नाम है, इनका दाम है, इसके वजह से ये स्टॉक पच्चीस सौ पे है। तो इस चीज़ को निगलेक्ट करने की कोशिश कीजिए कि बीस रुपये पचास रुपये के स्टॉक पे पोटेंशियल होता है, डेफिनेटली होता है, बट पच्चीस सौ का स्टॉक अवॉइड ना कीजिए, नहीं तो बजाज फाइनेंस कभी नहीं खरीद पाओगे, नहीं तो H D F C bank, Reliance industry, H U L, Asian paint और वगैरह वगैरह बहुत सारे स्टॉक्स हैं, मिड कैप स्मॉल कैप मिला के। छोड़िए जो भी हुआ, लेकिन अभी जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाला हूँ, none other than India Mart limited. India Mart के बारे में आपने शायद बहुत कम ही सुना होगा। इंडिया मार्ट की डिटेल्स वाली वीडियो आपको बहुत कम मिलेगी यूट्यूब पे। स्टॉक धीरे धीरे करके बहुत अच्छा काम कर रहा है। स्टॉक हाल ही की लिस्टिंग है, सबसे बड़ी बात है, और इसीलिए कवरेज बहुत कम लोग करते हैं। 2019 में ये स्टॉक लिस्ट हुई है पाँचवें महीने पे, तो एक साल ऑलमोस्ट इसका अब भी जाके कंप्लीट हुआ है, क्योंकि 2020 का पाँचवा महीना लगभग कंप्लीट होने वाला है। ठीक है, तो ये स्टॉक एक साल के अंदर में देखिए कितना चला, 1300 पे लिस्टिंग, 2600, लगभग आपका पैसा डबल कर दिया लगभग आठ ही महीने पे, बारह महीना भी नहीं लगा, और ये स्टॉक धीरे धीरे करके ऊपर जा रहा। तो क्या खास बात है इस स्टॉक पे? तो आपने आईआरसीटीसी को जैसे देखा ना, वैसे ही इंडिया मार्ट का भी बिजनेस मॉडल काफ़ी डाइवर्स सॉरी डिफरेंट है। डिफरेंट का मतलब इनके जैसा दूसरा कोई बिज़नेस मॉडल वाली कंपनी नहीं है। क्यों? तो ये देखिए ऐसा सेगमेंट पे काम करती है जिस सेगमेंट को मैं आपके सामने धीरे धीरे करके प्रेजेंट करूँगा। यहाँ पे देखिए ये छोटी सी डिटेल्स यहाँ पे दी हुई है, बट इससे ज़्यादा डिटेल्स मैं आपको देने वाला हूँ वीडियो पे, इसीलिए मैं कहता हूँ कि इसे बहुत ज़्यादा डिटेल्स वाली अगर वीडियो चाहिए तो वो कहाँ मिलेगी, MARKET MOVER चैनल पे मिलेगी। सब्सक्राइब करके जाइएगा एंड ऑफ द वीडियो आपको इतनी डिटेल्स दे दूँगा कि आपको सब्सक्राइब बटन हिट करने के लिए आप मजबूर हो जाएँगे। देखिए ये एक्चुअल में engaged in e market place for the business needs which acts as a interactive hub for the domestic and international buyers and suppliers. Buyers and suppliers, ये बी टू बी बिजनेस करती है, बी टू बी बिजनेस। मैं इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल्स आपको बताऊंगा, लेकिन मैं कंपनी का प्रोफाइल आपके पास रखता हूं, फिर बी टू बी के पास आऊँगा, तब आपको समझ में आएगा ये बी टू बी और बी टू सी ये दो, दो कैटेगरीज के बिजनेस रन करती है मार्केट पे। तो ये दोनों क्या है, मैं एक ही एग्जांपल से क्लियर कर दूंगा। देखिए सबसे पहले IndiaMART was incorporated in, uh, New Delhi as a IndiaMART Intermesh Limited on September 13, 1999। देखिए मैंने सोचा कि आपको इनके वेबसाइट पे ला के उसके बाद सारी डिटेल्स बताऊंगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, ये एक्चुअली में बिजनेस एरिया क्या है, द कंपनी इज़ इंगेज्ड। देखिए वेबसाइट पे आते ही यहाँ पे सबसे पहला चीज़ मांगा जा रहा find buyers and suppliers online. That means क्या है, मतलब यहाँ पे आप बायर्स को भी ढूंढ सकते हैं और सप्लायर्स को भी ढूंढ सकते हैं, दोनों का दोनों ढूंढ सकते हैं। आप यहाँ पे अपने प्रोडक्ट को सेल करने के लिए अपनी सारी डिटेल्स दे सकते हैं। और साथ ही अगर आपको कोई चीज़, अ, बल्क में परचेज करनी है तो आप यहाँ से, अ, ये माल भी उठा सकते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ डिटेल्स दी गई है, ये चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा कि इनके पास प्रोडक्ट की कितनी क्वालिटी है। Drugs and pharma, hospitals and diagnostic tools वगैरह जो भी है, फूड एंड एग्रीकल्चरल के प्रोडक्ट्स है, इंडस्ट्रियल मशीनरीज है, सबसे ज़्यादा यही इनका स्ट्रॉन्ग है। ठीक है, इंडस्ट्रियल सप्लाईज भी करते हैं। यहाँ पे देखिए water treatment, purification plants, food processing plants and machineries. ठीक है, तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स की ये सेल्स करते हैं। यहाँ पे डिटेल्स मौजूद है, आप विजिट कीजिएगा और देखने की कोशिश कीजिएगा। देखिए कंपनी कितना मतलब अपना बिजनेस को, अ, रन करती है, उसके पीछे मेहनत भी करती है। अभी सबसे ज़्यादा किन सभी चीज़ों की ज़रूरत है और वही चीज़ यहाँ पे आपको इंटरफेस पे नज़र आएगा। Medical safety, protective clothing and apparels, mask बेच रहे हैं, मेडिकल मास्क है, सर्जिकल ग्लव्स है, मेडिकल क्लोथ्स है, क्लोथिंग्स है। आप देखिए कितना कैप्स है, सर्जिकल कैप है ये। या यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सैनिटाइजर्स वगैरह, क्लीनर्स, ये सभी चीज़ें दिखाई गई है। तो इंटरफेस कितना तगड़ा बनाया, pharmaceutical drugs, medicine, medical cares और आपको केमिकल डाई, सॉल्वेंट्स, यहाँ पे केमिकल्स प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे।
साथ ही हॉस्पिटल्स का इक्विपमेंट मिल जाएगा, जो कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे मॉनिटरिंग सिस्टम है, मेडिकल वेंटिलेटर्स है, थर्मोमीटर्स है। ये यही कोविड नाइन्टीन का चेक करने के लिए अभी थर्मल स्क्रीनर के नाम से इसे ही आ, सभी जगहों पे यूज किया जाए। इस स्टेथोस्कोप है, आप देख पा रहे हैं जो डॉक्टर्स लगाते हैं, कितना सारा पैकेजिंग मटेरियल्स है। तो इंटरफेस देखिए, फूड एग्रीकल्चरल फार्मिंग है और काफ़ी ह्यूज क्वांटिटी में बी टू बी बिजनेस करती है। बी टू बिजनेस का मतलब होता है बिजनेस टू बिजनेस। देखिए मैं एक एग्जांपल दूंगा, आपको दोनों चीज़ें क्लियर हो जाएगी। बी टू बी और बी टू सी क्या होता है, तो बी टू बी और बी टू सी में आप अपना आ, लोकल के दुकान का पूरा बिजनेस को सिंपल लैंग्वेज में समझ सकते हैं कि जैसे आप जिस दुकान से माल खरीदने जाते हैं वो एक रिटेलर शॉप है, जहाँ पे आपको माल छोटे-छोटे क्वांटिटीज़ में एक पीस चाहिए तो आपको मिल जाएगा। वो क्या है, रिटेलर है। और वो रिटेलर जहाँ से माल लाता है वो है होलसेलर, ठीक है। होलसेलर के पास से जो माल रिटेलर को दिया जाता है, यहाँ पे जो बिजनेस होती है ये B to B to B category पे जाती है, मतलब बिजनेस टू बिजनेस होता है, बल्क में बल्क, ठीक है। और रिटेलर से जो आप माल खरीद रहे हैं कंज्यूमर्स को, तो यहाँ पे बी टू सी का बिजनेस हो रहा है, ठीक है। रिटेलर से कंज्यूमर के पास जो माल खरीद रहा है वो बी टू सी बिजनेस है, मतलब छोटे पैमाने पे, बट ये बी टू बी बिजनेस करती है बड़े पैमाने पे। तो इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। The company is the Indian largest B to B market place for the business products and service online, ठीक है। Market place provides a platform for the mostly business buyers to discover products and services and content a suppliers of such business products and services. It provides a robust two-way discovery marketplace connecting buyers and suppliers. मतलब बायर्स को भी कनेक्ट करती है और सप्लायर्स को भी। आपको कोई प्रोडक्ट चाहिए आप यहाँ पे आके ख़रीद सकते हैं, आपको अपना माल बेचना है आप यहाँ पे अपना सारा डिटेल्स दे सकते हैं। ये सारी चीज़ें इनकी वेबसाइट पे मौजूद हैं, वो भी स्टेट वाइज। आप देखिए यहाँ पे जैसे क्लिक कीजिएगा आप अपने सिटी का नाम लिख सकते हैं और सारी डिटेल्स आ जाएगी। तो मैं इसके वेबसाइट पे नहीं जाऊँगा, ये तो आपका काम है, आप जितना विजिट कीजिए, और ज़्यादा विजिट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलमोस्ट मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है। अभी आपका कंपनी का मैं थोड़ा सा फंडामेंटल्स आपके पास रखूँगा। सेवन थाउजेंड करोड़ की मार्केट कैप है, तो ये एक स्मॉल कैप आप मान सकते हैं करंट। लेकिन आने वाले टाइम में मुझे ऐसा नहीं लगता है कि ये स्टॉक स्मॉल कैप रहेगा, क्योंकि आप देख रहे हैं डिजिटल का ज़माना है, मार्केट क्लोज है और इस मार्केट पे भी लगभग इनका काम थोड़ा मोड़ा हो ही रहा और आने वाले टाइम में यही बिजनेसेस रन करेगी। ऑनलाइन ऑफलाइन का मार्केट थोड़ा सा वीक होने वाला है आने वाले टाइम में, ठीक है। रिटर्न ऑन इक्विटी और return on capital employed calculated नहीं है बिकॉज आपको पता है कि ये हाल ही की लिस्टिंग है, बट सेल्स ग्रोथ इनका पता चल रहा है क्योंकि पीछे के सेल्स ग्रोथ को लिया गया है।
प्रमोटर्स की ज़बरदस्त होल्डिंग है, प्लीज्ड नहीं है और debt to equity ratio acceptable है, वो भी इसी क्वार्टर 2020 के मार्च क्वार्टर पे थोड़ा सा डेट बढ़ा है। कंपनी धाकड़ काम कर रही है, लेकिन प्राइस इसका बहुत ऊपर पे है, हाई लेवल पे नज़र आ रहा। स्टॉक को वॉच लिस्ट पे नज़र रखिएगा, वॉच लिस्ट पे लगा के नज़र रखिएगा। मुझे नीचे के लेवल्स देखने को कम मिल रहे हैं, लेकिन नीचे के लेवल्स दिखा सकता अगर मार्केट करेक्ट होता है तो। तो नीचे के लेवल्स पे बाइंग करने की कोशिश कीजिएगा। वो लेवल्स कुछ भी हो सकता है, वो 2000 का हो सकता है, वो बाईस सौ का भी हो सकता है। ये एग्जैक्टली बताना काफ़ी मुश्किल है। अगर ये माल बहुत नीचे मिल जाता है तो 1800 के नीचे अभी तो आपको नहीं मिलने वाला है, ठीक है। अगर ये माल 2000 तक भी मिलता है, इक्कीस सौ के पास भी मिलता है, तो थोड़ा सा थोड़ा सा माल उठा के रखिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि ऊपर पे ख़रीद के नीचे बेचने वाला सिस्टम हमारे पास नहीं है। वेट कीजिए, वेट एंड वॉच। कभी ना कभी मार्केट में ऐसा कुछ हो जाए जिसके वजह से करेक्शन आ जाए, तब स्टॉक को देखिएगा। देखिए सितंबर के तीन क्वार्टर यहाँ मौजूद हैं और सॉरी उन्नीस अट्ठारह के और उन्नीस के चार क्वार्टर मौजूद हैं। सेल्स देखिए 2018 में 113 करोड़, 22 करोड़, 34 करोड़। 2019 में फिर कंसिस्टेंट ग्रोथ नज़र आएगा, 138 के जगह पे एक ज़्यादा, एक उससे भी ज़्यादा, एक सौ पैंसठ उससे भी ज़्यादा और 170 उससे भी ज़्यादा। तो सेल्स अच्छा खासा है, प्रॉफिट भी ठीक ठाक कर रही है। ईयर टू ईयर अगर देखिएगा तो भी आपको अच्छा ही नज़र आएगा। स्टॉक का सी ए जी आर आपको नहीं नज़र आएगा क्योंकि एक साल अभी अभी इसका रिसेंटली कंप्लीट हुआ। जो मैं कह रहा था कि इनकी जो कंसिस्टेंट बोरोइंग थी वो कम थी, यहाँ पे 2020 के मार्च क्वार्टर पे इनका छिहत्तर करोड़ का डेट है, बट इस डेट को आप डेट ना समझिएगा, इसे DEBT FREE कंपनी समझिएगा, क्योंकि एसेट बहुत ज़्यादा है और एसेट 1000 से ऊपर चली गई है, 1123 करोड़ की। और कंपनी के पास हमेशा कैश रहता है, कैश, ठीक है, cash activity, cash for operating activity. देखिए 2018 में 180 करोड़ थी, बट ये मार्च में इन्होंने 255 करोड़ की कर ली है। तो आप समझ सकते हैं कि इनको अगर कोई प्रॉब्लम हुई डेट के चक्कर में तो ये कभी भी अपना पैसा चुकता करने के लिए दमसम रखती है। स्टॉक बहुत ही ज़बरदस्त मुझे लगा है। आपको कैसा लगा अगर इतनी डिटेल्स देखने के बाद हमें एक बार ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और स्टॉक को नीचे के लेवल्स पे दो हज़ार बाईस सौ इस लेवल पे अगर मिलता है बाइंग कीजिए। अभी काफ़ी ज़्यादा चल चुका है ये स्टॉक। ये मैं आपको कहाँ से दिखाऊंगा, ये भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कि ये स्टॉक काफ़ी चल चुका है। देखिए स्टॉक पे 52 वीक लो से 127 परसेंट का करेक्शन हो चुका। That means इसी साल की लिस्टिंग है तो तेरह सौ रुपये का स्टॉक था, तेरह सौ कुछ रुपये का, और स्टॉक पे 2500 का भाव दिख रहा। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि स्टॉक नीचे के लेवल्स पे ज़रूर कभी ना कभी दिखेगा, ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकता है। वन वे रैली किसी भी स्टॉक पे दम नहीं है कि एक ही साइड पे चलता जाए चलता जाए।
बहुत ज़्यादा करेक्शन ना हो तो छोटा सा करेक्शन हो तो स्टॉक पे ध्यान दीजिएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस स्टॉक पे आपको पैसे लगाना ही चाहिए, बट कंपनी बहुत ज़बरदस्त है, धाकड़ काम कर रही है, बिजनेस मॉडल काफ़ी डिफरेंट है, तो स्टॉक को एक बार ज़रूर देख सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको सारी डिटेल्स इस पर्टिकुलर स्टॉक को दे पाया हूं। अगर दिया हूं तो एक कमेंट और हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आप तक कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो पे नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए।